Karan Johar ने kartik aaryan के साथ धर्मा प्रोडक्शंस की जिस फिल्म का किया था रिसेंटली ऐलान, उसकी रिलीज क्यों पुश की जा रही है आगे? वेल, आगे की कहानी में आखिर ये कौन सा मोड़ आया है जो लेकर आया है केजो के अनाउंसमेंट में एक बड़ा ट्विस्ट। क्या है कार्तिक की फिल्म की रिलीज और आगे बढ़ने का रीजन? वेल, ये तो आगे स्टोरी में हम आपको बताएंगे ही, साथ ही दिखाएंगे hrithik Roshan starrer War two का क्या है केजो के अनाउंसमेंट से कनेक्शन। रिसेंटली kartik aaryan के बर्थडे पर karan johar ने किया था एक बड़ा अनाउंसमेंट। दोस्ताना टू को लेकर शुरू हुए टिफ की बातों पर karan johar के अनाउंसमेंट ने ब्रेक भी लगा दिया और फिर कार्तिक के फैंस के लिए स्टार्ट हो गया इस फिल्म का इंतजार। लेकिन सोर्सेस की माने तो karan johar कार्तिक स्टारर की रिलीज आगे पुश करने का मन बना रहे हैं, क्योंकि इसी बीच वाई आर एफ ने अनाउंस किया है कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार पच्चीस को रिलीज होगी Hrithik Roshan starrer War two. Yash Raj film के इस वेंचर के डायरेक्टर है अयान मुखर्जी। ऐसे में सोर्सेस से इशारा मिला है कि karan johar और कार्तिक ने पहले तो war two के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर जाने का फैसला किया, पर अब उन्हें लग रहा है कि इस क्लैश से कोई बड़ा फायदा नहीं होगा, इसलिए केजो ने kartik aaryan स्टारर की रिलीज आगे पुश करने का मन बना लिया है। सोर्सेस का कहना है कि वाई आर एफ की hrithik Roshan starrer War two अगर अपनी इंडिपेंडेंस डे रिलीज पर कायम रहती है तो वो kartik aaryan स्टारर की रिलीज आगे पुश कर देंगे, जो हो सकती है सेकेंड अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस। बता दें कि war two में hrithik roshan के अलावा जूनियर एन टी आर, कियारा आडवाणी और जॉन अब्राहम भी नजर आएंगे। वहीं केजो के अनाउंसमेंट के बाद से फैंस और नेटिजन स्पेकुलेशंस में लगे हैं कि फिल्म में आगे कौन होगी kartik aaryan की हीरोइन।